साचिन जी, BSP MLA का पूरी तरह से कॉंग्रेस में शामिल होना बहुत महत्वपूर्पूर कदम है, खासकर जब हमने नैशनल सिनारियों में देखा था कि करनाटक की सरकार गिर गई, मध्यप्रदेश की सरकार पे खत्रा तो मन्रा ही रहा है, लेकिन राजस्थान में अब कि यहां पर जो बाजपार कांग्रेस का अंतर है वो बहुत जादा है, 28-30 विदायकों का हमारा डिफरेंस है, बाकी स्टेट्स में बराबरी में थे और यहां पर जो दल हमको बाहर से समर्थन कर रहे थे, आज उनों इच्छा प्रकट करी है कि वो स्पिकर महदे से मिलकर कि हम लोग अपचारिक रूप से कांग्रेस पाटी में शामिल होना चाहते हैं, सब इच्छे के विदायक, तो यह एक अच्छा कदम है, संगठन के साथ सरकार को बार मजबूती मिलेगी और यह बहुत कम होता है राजनीत में, जब लोग विदायक गंड बिना किसी शर्त के, बिना किसी मांग के, बिना किसी कंडिशन के, स्वतेही निस्वार्थ भावना से सरकार को ताकत देने के लिए उसमें शामिल होना चाहते हैं, इसका अंतिम दिरने, स्पीकर मोहदय करेंगे, सब नियम कानूं को देखने के बाद, लेकिन यह सरकार को और प्रदेश को एक त किसी ने करी नहीं, उन्हों ने खुद का कि हम अंकंडिशनल सरकार के अंदर कॉंग्रेस पार्टी में जॉइन होना चाहते हैं, तो मैं इस मूव का स्वाकत करता हूं और इससे परदेश में और सरकार को बहुत ताकत मिलेगी, लेकिन लाजर पिक्चर क्या है, अगम लाज करती हैं, उसके अधार पर पार्टी निर्ने करती है कि क्या करना क्या नहीं करना, अब चुनाफ समाप्त हो चुके हैं विदान सभा के लोक सभा के, अब सरकार बनी है, जनादेश हमको मिला है, आशरवाद मिला है, तो हमारा दाइत हो है कि हमने जो जनता से वादे की उनको वादों को पूरा करने के लिए सब का सातम ले रहे हैं और खुशी इस बात किये जो अलग अलग छोटी पाटियों के विदायक है या जो निर्दली चुनाब जीत कर रहे हैं वो सभी हमारे साथ अलग रहे हैं तो लाजर पिक्चर तो यह कि अब चार साल तक सिर्फ लोगों क करने में लगे हुए हैं आपको लगता है कही लोकल बॉड़ी एलेक्शन साइन अभी तो एकाई की चुनाव है डाट इस सिटी बेस्ट लेकिन पंचायद भी चुनाव काफी दूर नहीं है जनवरी में है कही लोकल बॉड़ी एलेक्शन में कुछ फाइदा मिलेगा कॉंग लोकसमा में वो सबीसी जीते थे तो चुनाव तो चुनाव की तरहें लिया जाता है लेकिन संगटन की तयारी पूरी है मैं लगातार मीटिंग्स कर रहा हूं और लोकों को जिमेदारी हमने दी है कि वर्कर्स जिन्होंने खून पसीना भाकर हमको सेवा करने के लायक बनाया यह हमारा दायत वेस पर हम लगे हुए है